हेलो एवरीबड़ी गाईज कैसे हैं आप सब उमिद करूँगा सबके सब फिटन फाइन होंगे तो फ्रेंज एक बार फिट से आप लोग का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में जिसका नाम है टेकनिकल लवी अन गाईज सबसे पहले बताना चाहूँगा केंडल स्टि पूरी सेरीज आने वाली है दो पार्ट में एपलोड कर चुका हो अगर आपको नहीं बता है आफ फिर्स टाइम इस वीडियो को देख रहे हैं तो टू पार्ट में आपको बताया कि किस तरीके से केंडल स्टिक पैटर्न को हम जज़ गरते हैं मतलब बाडी क्या होता है शै करने वाले हैं जहां हम hammer के बारे में discuss करेंगे कि जैसे आपको hammer candle मिलती है तो market किस तरीके से react करता है आपको trade upward direction में लेनी है या downward direction में लेनी है believe me guys अगर आप यहाँ पे सीखना चाते हो candle stick patterns को अगर आप trading को सीखना चाते हो binary या forex को read करना चाते हो market को या आप समझना चाते हो कैसे हम candle stick patterns को read करके trade ले हाँ time जरूर लगेगा मैं हमेशा सापको कहता हूँ time consuming process है थोड़ा time आपको जरूर लगेगा लेकिन आने वाले time में अगर आपसे कोई question करता है कि भाई आप trading करते हो क्या जानते हो trading के बारे में तो believe me अगर आप सारी series को follow करते हो हर एक वीडियो को देखते हो तो उसको answer करने लायक आपके पास जवाब जो है वो जरूर होगा चले guys वीडियो को जो है start करते हैं दोस्तों अभी आप जो है स् space service space family और आप वहाँ से join हो सकते हो otherwise link जो है आपको description में भी मिल जाएगा आप वहाँ से भी directly join हो सकते हो guys hammer की जो pattern है वो इस तरीके की pattern होती है जैसा कि आप screen पे देख पा रहे हो आइदर ये black और white यानि कि ये shadow और body दौनों में आपको मिल सकती है मतलब आपको ये black भी मिल स सकती है ये and ये full भी मिल सकती है तो आपको यहाँ पे बहुत easy हो जाता है judge करना या देखना की candle hammer है या pattern hammer है या नहीं hammer पैटन को किस तरीके से recognize करेंगे तो देखे यार छोटी सी body बनेगी आपकी ये छोटा सा box आपको दिखेगा उसके नीचे आपको एक बहुत आसान दोड़ा और आसानी से जाने की कोशिश करता हूँ आप लोगों के लिए क्यों कि यार देखे technical terms जो है वो बताना ठीक है वो समझना आप लोगों के लिए जरूरी है किसी हद तक लेकिन जब तक आपके चीज clearly समझ ना आए तो क्या फायदा उस चीज़ का तो इसलिए मैं आपको जो है कोशिश करता हूँ के आराम से और जो है describe करने की कोशिश करूँ आपको process जो है पूरा पूरे तरीके से समझ आए यह हमेशा से मैं कोशिश मेरी रहती है अब आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर यह ब्लैक और वाइट का जो combination है मतलब भी ब्लैक भी हो सकता है और at least जो है two time real body से जादा होगी इसकी shadow यह आप देख सकते है और एक और चीज़ अगर यहाँ पर आपको trend मिलता है अगर पहले आपका जो pattern है hammer pattern उससे पहले downward trend है तो उसके आने के बाद hammer pattern मिलने के बाद trend जो है बिलकुल change आपको मिलेगा upward trend में आपको देखने को अब hammer pattern के बारे में थोड़ी से देख लेते हैं देखें यह जो pattern है इसको हम hammer pattern बोल सकते हैं यह pattern आपको दिख ना करेlling Oprah यह यह देखे, यह भी hammer नहीं है, recognize कीजिए इस candle को, इस candlestick pattern को recognize कीजिए, इसे ही हम hammer candle, hammer pattern बोलेंगे, इससे अगर पहले देखेंगे, तो downward trend पे है, जैसे ही हमें hammer candle मिली, upward direction स्टार्ट हो गया है, हलागि थोड़े fluctuations देखने को जरूर मिलेंगे, यह exactly आपको upward direction डिरेक्शन डिरेक्टली नहीं मिलेगा, लेकिन आपको अगर आप long term के लिए देखोगे इस चीज़ को, तो upward direction आपको definitely मिलेगी, अगर आप hammer pattern के साथ जाते हो, तो, ठीक है, अब मैं आपको एक चीज दिखा देता हूँ, देखे, support and resistance के strategies बहुत लोग यूज करते हैं, जैसा कि आपको पता है, बहुत ही popular and famous strategies रहती है, तो यहाँ पर support किस तरीके से use कर सकते हो, as a hammer, as a support, तो किस तरीके से आप use कर सकते हो, तो देखे, उसके लिए देखे, यह आपको एक hammer candle यहाँ पर देखती है, जैसी आपको hammer candle दिखती है, market है, बिल्कुल downtrend पे, लेकिन up trend पे नहीं जाता है कुछ time तक, and then आपको suddenly एक और hammer दिखता है, बहुत बड़ा, इसको clearly hammer नहीं बोलेंगे, but kind of hammer, तो उसके बाद आपको देखे, market किस तरीके से change होता है, हाला कि जरूरत आपको इसकी पढ़ेगी नहीं, क्योंकि जादा technical terms में चले जाते हैं, तो आपको जरूर जरूरत पढ़ेगी इसकी, क्योंकि देखे, technical जो चीजें है, जो analysis है, वो सारी चीजें important है अपनी जगा, लेकिन मेरा जो मानना हमेशा से रहता है, कि अगर आपके समझ आ जाता है, जो समझाने के मैं कोशिश कर रहा हूँ, आसान भाशा में, तो फिर technical terms की जरूरत उस time पर नहीं पढ़ती है, क्योंकि अगर आपसे कोई भी पूछता है about trading, about this kind of patterns, तो आपको इतना capability आपके अंदर होना चाहिए, कि आप उसे अच्छे से समझा पाएं, that's it, तो अब मैं आपको थोड़ा सा और बता देता हूँ, देखिए, यहाँ पर hammer pattern के हमने डिसकस कर ली है, एक और मैं example आपको दिखाने वाला हूँ, hammer as a support, तो देखिए, थोड़ा सा लंबा सा process चला गया, तो यहाँ पर आपको 20-25 मिनट लग जाएंगे, अगर आप एक मिनट की candlestick pattern को यूज करते हो, तो यहाँ पर आपको 20-25 मिनट लग जाएंगे, देखिए, अब यहाँ पर आपको hammer मिला, यह देखिए, आपको hammer मिला, downward direction में trend है, लेकिन अभी भी थोड़ा-थोड़ा-थोड़ा-थोड़ा unstable सा यह downward direction में ही दिखेगा, उसके बाद आपको थोड़ा wait करना है, support की line तक, जैसी यह support अभी यहाँ पे, जैसी आपको यह first candle मिलती है hammer की, तो इसको एक support line की तरह आप ले सकते हो, कि इससे नीचे market जो है, वो नहीं जाने वाला है, उसके बाद आप इसको यहाँ से upward direction में trend होगे, तो बहुत अच्छा सा result आपको मिलने वाला है, और इस तरीके से आप है hammer को use कर सकते हो, एक और चीज आने वाले time में सारे patterns को read करेंगे, एक ही साथ अगर मैं सारी चीज़ से बताऊंगा, तो वो थोड़ सा एकदम खिचडी सा हो जाएगा, तो यहाँ पर हम वो चीज़ नहीं करने वाले, धीरे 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 जो patterns के parts आएंगे, और बहुत कुछ discuss करेंगे, एक और चीज़ यार, जैसा आपने previous दो वीडियो को प्यार दिया है, बहुत अच्छा लगा, आपने जो candlestick patterns को read करने की जो series है, उनको बहुत अच्छे से आपने like किया है, comment किया है, और share भी किया है, तो उमीद गरूँँँगा यार, like आपने अभी तक कर दिया होगा वीडियो को, subscribe चैनल पे कर दिया होगा, बिल्कुल नए होंगे तो, टेलिग्राम पे आपने join कर लिया होगा, अगर आप अभी तक नहीं join हुए हो तो, क्योंकि मैंने आपको starting में ही, describe कर दिया था, टेलिग्राम की terms, अगर चीज़ यार, comment कर दिया करो, अच्छा शेयर कर दिया करो वीडियो को, और आने वाले टाइम में, बहुत अच्छी अच्छी वीडियो जाने वाली हैं, चलिए गईज मुलाकात जो करेंगे, नेक्स वीडियो में, थेंक्यू स्वामच,